नमस्कार, मैं Sandeep Bishnoi agriculture farmer channel में आप सभी का स्वागत करता हूं। और मैं लेके आया आपके लिए आज एक है ये जुगाड़। जैसे कि आप ये जुगाड़ देख रहे हो, ये है खूंटे रोपने के लिए, यानी कि लकड़ के किले रोपने के लिए चारों तरफ खेत के जो अपने तारबंदी करते हैं उसमें प्रयोग लेते हैं। तो मैं आज आपको इस वीडियो में तीन चार चीज़ें दिखा रहा हूँ, आप मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको कौन सी अच्छी लगी है। तो सबसे पहले तो मैं आपको दिखा रहा हूँ ये, इसको कहते हैं बोकी। ये चार इंच की पाइप लेके उस पर आगे से यहाँ से तीखी करवाई है हमने। तीखी करवा के इतनी है तकरीबन ये एक एक गिठ की यानी कि पौने फुट की है। और इस पर ये चार लोहे की पत्तियाँ लगाई है और उसके ऊपर भारी वज़न की ये पाइप लगवाई है। तकरीबन इसका खर्चा पाँच छः सौ रुपये है। किस तरह से यह कार्य करेगी मैं आपको वो बताता हूँ। इसमें अपने को किसी प्रकार की कोई हाथ लगाने की ज़रूरत नहीं है, आपको इस तरह से ज़मीन में मारनी है, मिट्टी इसके अंदर आ जाएगी। ये देखें, अभी ये मैं आपको नीचे डाल के दिखा देता हूँ। ये इस तरह से मिट्टी निकल जाएगी और दोबारा आपको वही प्रक्रिया करनी है। ये बोकी इस तरह से मारनी है और ये मिट्टी फिर आ गई है। देखें, तो ये जिस तरह अपने ट्यूबवेल को बोर करते हैं, वो ट्यूबवेल में बोकी लगाते हैं मशीनों से, ये सेम वही सिस्टम है। और ये इस तरह मिट्टी निकाल लेगा और ये अब हो गई खाली। ये देखें, तो आपको कौन सा तरीका अच्छा लगता है आप हमें कमेंट कर बताएं। ये देखो, नीचे कर सोनी थोड़ा सा नीचे माटी निकल दिखा दें। इस तरह से आपको इसमें से मिट्टी निकालनी है। हमें मिट्टी में हाथ लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है, किसी भी प्रकार की मिट्टी का हाथ लगाने की ज़रूरत नहीं है, अपने आप बाहर निकलेगी। तो मैं इस वीडियो में आपको तीन चार साधन दिखा रहा हूँ। तीनों चारों साधनों में से आप बताएं मुझे कमेंट करके कि आपको कौन सा पसंद आया है। हर बार ये देखिए यहाँ पे मिट्टी निकलेगी। अगर मान लो आपकी जगह पक्की है तो थोड़ा समय लग सकता है और दोबारा भी आपको लगानी पड़ सकती है। ये देखें, तो जैसे कि आप ये देख रहे हो, मैं आपको दिखा दूं कि ये कितना खड्डा आपने कर लिया है कितने समय में। तो ये वो की यार, ये ज़मीन का लेवल है, यानी कि हमने इतना खड्डा कर लिया है इसका, तकरीबन है ये ढाई फुट के आसपास है। इतना खड्डा हमारे लिए काफ़ी रहेगा। इसमें अपने को इस तरह से पोल खड़ा करना है, मिट्टी डाल के पोल को हिला के सेट कर देना है। और सेट करने के लिए आप इसी से वापस इस तरह से मार सकते हो खूंटे को जमाने के लिए। तो अभी मैं आपको एक दूसरी और तीसरी विधि भी बता रहा हूँ, आप देखें कि आपको कौन सी अच्छी लगती है।
ये आप अभी देख रहे हो, ये बर्मा सिस्टम है, यानी कि खड्डा पटने के लिए जो बर्मे के माध्यम से भी हम ये यहाँ खड्डा पटेंगे और उसके बाद यहाँ लकड़ी की पोल खड़ा कर दिया जाएगा तारबंदी करने के लिए, यानी कि खेतों के चारों तरफ जो मेड़ बनाते हैं उसके लिए हम इसका प्रयोग कर रहे हैं।
तो इसकी जो लागत है वो भी हम आपको बताएंगे। भाई जी कितना रुपये की बनी है? साढ़े छः सौ रुपये के इन्होंने कहा अभी ये बनी है। थोड़ी वज़न में ज़्यादा है इसलिए साढ़े छः सौ की बनी है। बाकी अगर कम रेट में भी बनवाना चाहें तो भी बन सकती है, पर वो पक्की ज़मीन में कामयाब नहीं होगी, कच्ची ज़मीन में ही कामयाब होगी। ये यहाँ पक्की ज़मीन है इसलिए देखें यहाँ पे किस तरह से आवाज़ कर रहा है। अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आता है तो लाइक करें, कमेंट करें और हमें बताएं कि आपको कैसा लगता है। और चैनल पर अगर आप पहली बार आए तो हमारा चैनल भी सब्सक्राइब करें। और अन्य कोई मेरी वीडियो देखना चाहते हो तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके आप भी मेरे अन्य जुगाड़ से संबंधित वीडियो देख सकते हो। मेरे चैनल पर मैंने काफ़ी जुगाड़ के वीडियो डाले हैं जो तकरीबन मिलियन क्रॉस भी हैं। तो आप मेरे चैनल पर जुगाड़ से संबंधित अच्छे खासी वीडियो देख सकते हो। और लास्ट में भी मैं आपको कुछ एक वीडियो के लिंक दे दूंगा, तो आप वहाँ भी मेरे वीडियो देख सकते हो। तो आज मैं आपको इसमें तीन प्रकार की ये चीज़ें दिखाने की कोशिश की है कि आपको कौन सी अच्छी लगे उसके माध्यम से आप इसका प्रयोग ले सकते हो कि आपके लिए कौन सी सूटेबल है। तो तीनों का जैसे आपको मैं दिखा ही रहा हूँ इस वीडियो में, आप हमें नीचे कमेंट करके भी बताएं कि आपको कौन सी अच्छी लगी है। तो ये इस वीडियो में मैं आपको तीन चीज़ दिखा रहा हूँ, खड्डे खोदने की प्रक्रिया किस माध्यम से होगी और किस तरह से पोल की अपने को गुड़ाई रुपाई करनी है। तकरीबन जो ये देख रहे हो अभी आप, ये बोकी मेरे हिसाब से तो इतनी ज़्यादा सक्सेस नहीं है, पर आप अपनी रिकमेंड हो, जो भी आपकी राय विचार हो सुझाव हो हमें अवश्य दें, ताकि इस पर थोड़ा डिसीज़न और लिया जाए कि कौन सी अच्छी है और कौन सी अच्छी नहीं है। अमरचंद भाई थोड़ी सी बाहर काटिए दिखाइयो। अब ये है, देखें, छोड़ दो, ये ऐसी इन्होंने बनवाई है। ये है तकरीबन चार सवा चार इंच के आसपास का खड्डा गोल घेरा बनाएगी और आगे से ये तीखी है, देखो इसमें धार लगाई हुई है और ये घुमा घुमा के हमें मिट्टी निकालनी पड़ती है। भाजी मिट्टी गाड़ी थोड़ी दिखाइयो। ये जैसे कि आपको हम दिखा दें, ये इस तरह से खड्डा तैयार कर रही है। तो इससे क्या है कि अपने को मिट्टी आपको निकाल के दिखाया हमने, बाकी इसमें हाथ लगाने की ज़रूरत नहीं है, इससे अपने खड्डा बना सकते हैं बिल्कुल आराम से। और अभी हम आपको दिखा देते हैं कंप्लीट है, ज़्यादा हाइट की रखने की ज़रूरत नहीं है, इस तरह से आपको कार्य करना है। और ये हमने पीछे चार पांच लगा दिए हैं, स्टार्ट कर रहे हैं अपने खेत में लगाने की। और दूसरी विधि भी मैं आपको दिखा रहा हूँ और पहली विधि भी मैंने आपको दिखाई, और आशा करूँगा कि आप जो आपको अच्छी लगे हो उससे रिगार्डिंग हमें आप कमेंट करके बताएं कि आपको कौन सी अच्छी लगी है।
देखें, अभी ये जो लास्ट विधि है वो ये है परंपरागत रूप से जो हम पहले प्रयोग में लेते थे। तो ये मेरी भाषा में इसे गुंदाड़ा या सबल कहते हैं, वो आपकी भाषा में क्या कहते हैं मुझे नहीं पता, पर ये एक लोहे की रॉड है, उसको आगे से तीखा करवा के इसे पोल रोपने में प्रयोग में हम पहले लेते थे और आज भी किसान मित्र ले रहे हैं कहीं कहीं, जैसे कि आप ये भी देख रहे हो, ये इसी का प्रयोग ले रहे हैं। तो मैंने आपको इस वीडियो में तीन विधियाँ बताई हैं, तीनों में से कौन सी आपको अच्छी लगती है कृपया हमें कमेंट कर बताएं। आप सबसे सस्ता प्रोडक्ट यही है, इसकी जो लागत मूल्य है वो ये मान के चलो सौ सवा सौ रुपये की है, दो सौ रुपये के आसपास, तीन सौ रुपये के वज़न पर डिपेंड करता है। यानी कि साठ पैंसठ रुपये किलो लोहे का रेट है, तो दो किलो किलो के तो एक सौ बीस रुपये प्लस बीस तीस रुपये कुटवाने के, तो इन्होंने अपने घर पे ही कूट लिया, आगे से तीखा कर लिया है। और ये देखें आप, ये खड्डा बना रहे हैं। आशा करूंगा कि आपको मेरी वीडियो पसंद आए होंगे, जुगाड़ पसंद आए होंगे। और अगर आपने इसी प्रकार के अन्य जुगाड़ देखने हैं तो ऊपर आई बटन पर क्लिक दबा के आप मेरे अन्य जुगाड़ भी देख सकते हो वीडियो पे, और लास्ट में भी देख सकते हो। इसी के साथ मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देता हूँ। जय जवान जय किसान के साथ जय हिंद।